To back my YouTube channel. आज हम ardhvaarshik Pariksha 2021 कक्षा 11वीं विषय भौतिक शास्त्र का पेपर का आपका जो पूर्णांक रहेगा वो 80 अंक का रहेगा। आपको समय 3 घंटे का दिया जाएगा। आपको इस प्रकार से प्रश्न पूछे जाएंगे, आप सब पढ़ लीजिएगा। तो इससे पहले मैं बोलना चाहूँगा, अगर हमारे चैनल पर नए हो तो लाइक, सब्सक्राइब एवं कमेंट कीजिएगा एवं अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा। अब चलते हैं हम सीधे क्वेश्चनों की ओर। इससे पहले हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर आपको संपूर्ण सोल्यूशन की आंसर शीट दी जाएगी। तो आप चलते हैं हम सीधे क्वेश्चनों की ओर। जो हमारा क्वेश्चन है, तो जो हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं, सही विकल्प का चयन कीजिए। निम्नलिखित में से जो आपको निम्नलिखित में से कौन सा मूल मात्रक है, मात्रक मूल मात्रक नहीं है, मूल मात्रक नहीं है, एम्पियर, कूलॉम, मीटर, मोल। आपको इसमें से करेक्ट आंसर लिख लेना है। अगर आपको इसके आंसर शीट चाहिए तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए। फिर जो नेक्स्ट है, संख्या zero zero point point zero one three zero zero में सार्थक अंकों की संख्या है 2 3 4 5, आपको लिख लेना है। फिर जो नेक्स्ट है, अधिकतम दूरी तक प्रेषित करने हेतु तो छः कोण होना चाहिए, 45 60 90 0 डिग्री। आपको किस डिग्री का कोण होना चाहिए आपको बता देना है। फिर जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मैं आपको एकदम रियल पेपर बता रहा हूँ। फिर जो नेक्स्ट है, प्रत्यास्था संगठन में संरक्षित रहता है, गतिज ऊर्जा, संवेग, एएस कोई नहीं। एक दृढ़ पिंड को यांत्रिक संतुलन में होने के लिए नेट बाह्य बल शून्य होना चाहिए, नेट बाह्य बल अघूर्ण होना चाहिए। ए और बी दोनों आवश्यक है, ए आवश्यक है, बी नहीं है। आपको लिख लेना है। फिर जो हो इसका करेक्ट आंसर मैं आपको टेलीग्राम में जल्द ही इसका आंसर प्रोवाइड करा दूंगा। फिर जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोई धूमकेतु सूर्य की परिक्रमा अति धीरगति कक्ष में कर रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी राशि नियत रहेगी? रैखिक चाल, कोणीय चाल, स्थिर ऊर्जा, कोणीय संवेग। दाब बढ़ने पर किसी पदार्थ का गलनांक कम हो जाता है, बढ़ जाता है, अपरिवर्तित रहता है, पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है। तो आपको ये करना है, दाब बढ़ने पर किस पदार्थ का गलनांक बढ़ता है। जब दाब बढ़ेगा तो आपको पता होगा। तो इसका आंसर हम आप जल्दी टेलीग्राम में प्रोवाइड करा दिए हैं, आप देख सकते हैं जाकर। तो हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। 1 सेंटीमीटर भुजा वाले घन का आयतन एम, एम क्यूब के बराबर है। फिर जो नेक्स्ट है, वह गति जिसमें त्वरण सदैव वेग के लंबवत होता है का पथ है होता है। फिर आपको लिख लेना है। फिर जो नेक्स्ट है, बंद पाई में संरक्षी बल द्वारा किया गया कार्य होता है। फिर जो नेक्स्ट है, कार्य करने की दर को कहते हैं। फिर जो नेक्स्ट है, घूर्णन गति एवं स्थानांतरण गति के संयोजक को गति कहते हैं। फिर जो नेक्स्ट है, तुल्यकालीन उपग्रह का आवर्तकाल होता है। फिर जो नेक्स्ट आता है, एक एकाक क्षेत्र पर कार्य करने वाले प्रयत्न बल को कहते हैं। आपको लिख लेना है जो भी इसका हो आंसर आपको नहीं पता तो टेलीग्राम चैनल पर इसका आंसर देख सकते हैं, इसकी पीडीएफ डली हुई है। फिर जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही जोड़ी बनाइए। अब केंद्रीय त्वरण, गतिज त्वरण, गतिज ऊर्जा, बल, अघूर्ण, जड़त्व अघूर्ण, कोणीय संवेग, गुरुत्व विभव, प्यासो अनुभव। आपको ये लिख लेना है। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, एक वाक्य में उत्तर दीजिए। आपको एक वाक्य में उत्तर देना है। बल का बीएमए सूत्र लिखिए। किसी सदिश ए की दिशा में एकांक सदिश लिखिए। जब बल और विस्थापन के मध्य अधिक कोण हो तो कार्य की प्रवृत्ति कैसी होगी? स्प्रिंग नियतांक का मात्रक लिखिए। वह बिंदु जिसके पारित किसी पिंड का कुल गुरुत्वाकर्षण बल अघूर्ण हो वह कहे क्या कहलाता है? तो जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्रुवीय उपग्रह की पृथ्वी तल से ऊंचाई लगभग कितनी होती है? फिर जो नेक्स्ट है, हाइड्रोकोलिन मशीन किस सिद्धांत पर कार्य करती है? फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा पांचवा क्वेश्चन, बीमीय विश्लेषण की सीमाएँ बताइए। फिर जो अथवा का क्वेश्चन है, बीमीय विश्लेषण के उपयोग लिखिए। फिर जो नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, सदियों सदिशों के योग संबंधी त्रिभुज नियम लिखिए। फिर जो अथवा का क्वेश्चन है, एकांक सदिश किसे कहते हैं? अक्ष एक्स वाई जेड के अनुदिश एकांक सदिश लिखिए। फिर जो नेक्स्ट है, ऊर्जा संरक्षण का नियम लिखिए। ऊर्जा का जो संरक्षण का नियम आपको लिख लेना है। फिर जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, अप्रत्यक्ष समघटन से क्या आशय है? जो आप, आप प्रश्न आपको ये थोड़ा साइड हो गया, जो आप प्रत्यक्ष समघटन है वो क्या होता है? फिर जो नेक्स्ट है आठवां क्वेश्चन, कार्य ऊर्जा प्रमेय लिखिए। कार्य का ऊर्जा के प्रमेय लिखना है आपको। प्रस्ताव स्थिर ऊर्जा की परिभाषा लिखिए, आपको इसके लिख लेना है। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोणीय संयोग संरक्षण का नियम लिखिए। फिर जो अथवा का क्वेश्चन है, सदिश की सदिश गुणों के कोई दो गुण लिखिए। फिर जो नेक्स्ट है, किसी पिंड का जड़त्व अपूर्ण किन किन कारणों पर निर्भर करता है। फिर जो अथवा का क्वेश्चन है इसका, पूर्णन गति में जड़त्व अपूर्ण के भौतिक महत्व को स्पष्ट कीजिए। तो फिर जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है जो हमारा, पलायन चाल किसे कहते हैं? तो अथवा का क्वेश्चन है, भारहीनता किसे कहते हैं? भारहीनता को आप पता है, जिसका कोई भार ना हो उसे हीन, भारहीनता कहते हैं, आप लिख लीजिएगा। फिर जो नेक्स्ट है, धारा रेखी प्रवाह एवं प्रक्षुब्ध प्रवाह में कोई दो अंतर लिखिए। फिर जो अथवा का क्वेश्चन है, बर्नौली का प्रमेय लिखिए। बर्नौली का आपको प्रमेय लिख लेना है। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, किसी स्प्रिंग को खींचने या दबाने पर सिंचित स्थितिज ऊर्जा के लिए सूत्र स्थापित कीजिए। तो अथवा का जो क्वेश्चन है, सिद्ध कीजिए कि मुक्त रूप से गिरती किसी वस्तु की कुल यांत्रिक ऊर्जा अचल रहती है। आपका फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कोई साइकिल सवार ब्रेक लगाने पर फिसलता हुआ 10 मीटर दूर जाकर रुकता है। इस प्रक्रिया सड़क द्वारा साइकिल पर लगाए गए बल 200 एन है, जो उसकी गति के विपरीत है। साइज पर किए गए कार्य का गणना कीजिए। आपको ये पढ़कर अच्छे से समझकर सॉल्व कर लेना है। फिर जो अथवा का क्वेश्चन है हमारा, जो अथवा क्वेश्चन है, किसी भवन के भूतल पर लगा पंप 30 मीटर क्यूब आयतन की पानी की टंकी को 5 मिनट में टंकी भूतल से 40 मीटर ऊपर हो तो पंप द्वारा व्यय शक्ति ज्ञात कीजिए, जहां जी बराबर दस एम एस स्क्वायर होता है, मीटर प्रति सेकंड है। कोणीय संवेग एवं बल आघूर्ण में संबंध स्थापित कीजिए। तो अथवा का क्वेश्चन है, लोटीन गति करते पिंड की संपूर्ण गतिज ऊर्जा ज्ञात कीजिए। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कांच के स्वच्छ समतल पृष्ठ पर जल फैलाने का प्रयास करता है जबकि पारा उसी पृष्ठ को बूंद करता है, क्यों? तो अथवा का जो क्वेश्चन है, किसी बाह्य बल का प्रभाव ना हो तो द्रव बूंद की आकृति सदैव गोल होती है, कारण स्पष्ट कीजिए। आपको कर लेना है। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोई बच्चा किसी घूर्णी मंच पर अपनी दोनों भुजाएं फैलाकर खड़ा है। घूर्णी संघ को 40 एम आरपीएम से घूर्णन कराया जाता है। यदि बच्चा अपने हाथों से सिकुड़कर अपना जड़त्व आघूर्ण आरंभिक जड़त्व आघूर्ण से दो दो बटे पाँच गुना कर ले तो इस स्थिति में उसकी कोणीय बल आरपीएम एवं रेड्स में ज्ञात कीजिए। ये जो क्वेश्चन रहेगा आपका चार अंक का रहेगा। फिर जो अथवा का क्वेश्चन है, ये जो अथवा का क्वेश्चन है, किसी घूर्णन रोटर की 200 आर डैश की एक समान कोणीय चाल बताए रखने के लिए एक ईंधन इंजन को 180 एनएम का बल आघूर्ण टार्क प्रेषित कराना आवश्यक है। इंजन की शक्ति ज्ञात कीजिए। फिर जो नेक्स्ट है, पृथ्वी सतह से क्षैतिज से किसी कोण थीटा पर फेंका गया प्रक्षेप उड़ान काल प्राप्त अधिकतम ऊंचाई एवं क्षैतिज परस के लिए सूत्र स्थापित कीजिए। फिर जो अथवा का क्वेश्चन है, सिद्ध कीजिए कि मूल बिंदु से थीटा पर फेंके गए प्रक्षेप के लिए प्रक्षेप कोण का मान थीटा बराबर टेन एम आपको ये होगा। प्रयुक्त प्रतीकों के अर्थ समान है, तो आपको लिख लेना है। फिर जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है, गुरुत्वीय स्थिर ऊर्जा किसे कहते हैं? जी के पदों को गुरुत्वीय स्थिर ऊर्जा के लिए सूत्र स्थापित कीजिए। फिर जो अथवा का क्वेश्चन है, कृत्रिम उपग्रह किसे कहते हैं? इसकी कृत्रिम प्रक्षेप बल एवं संपूर्ण ऊर्जा के लिए सूत्र स्थापित कीजिए। आपको सूत्र इसका लिख लेना है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब एवं कमेंट कीजिए एवं हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मैं आपको बता दूं, हम एकदम एक आपको रियल पेपर दे रहे हैं। अगर आपको इसकी सोल्यूशन की की फ़ोटो चाहिए तो हमारे टेलीग्राम पर पड़ी हुई है, आप ले सकते हैं, मैं आपको दे दूंगा। तो इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब एवं लाइक करके रखना है एंड नो बेल आइकन को प्रेस कर देना है ताकि सबसे पहले आप तक नोटिफिकेशन पहुंच सके। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।